आपने देखा होगा कि स्ट्रीट लाइट जो होती हैं वो अपने आप रात के समय जल जाती हैं और दिन के समय बंद हो जाती हैं। उनमें इस तरह के ldr सेंसर वाले switch जो हैं वो लगे होते हैं। इन्हें डे नाइट auto switch भी कहते हैं। तो इस तरह का जो ldr सेंसर वाला switch होता है तो इसके circuit diagram, कंपोनेंट डिटेल की जो जानकारी है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। मैं इसका टेयर डाउन करके सारा कुछ आपको विस्तार से बताऊंगा। तो मैंने इसे अभी ऑर्डर किया था अमेजन से और इस तरह का पैकेज जो है वो हमें रिसीव होता है। सबसे पहले मैं आपको पैकेज को खोल के दिखाता हूँ कि हमें क्या-क्या अंदर पैकेज में मिला है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह का एक बॉक्स है अंदर। इसे खोलने पर आप देखेंगे कि सबसे पहले हमें यूज़र मैनुअल मिलता है। यहाँ पे डी वायर ब्रांड का ये auto day night switch जो है ये हमको मिलता है। कुछ इस तरह का इसका यूज़र मैनुअल है जिसमें सारी जानकारी जो है वो शेयर की गई है, जिससे कि आप इसे कैसे यूज़ करेंगे। इसका डायग्राम भी यहाँ पर आप देख पाएंगे। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारा डे नाइट auto switch होता है ये ऑनलाइन जितने भी मिलते हैं लगभग उनके सर्किट जो हैं वो सेम ही होते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे बॉक्स में हमें हमारा ldr sensor switch जो है वो इस तरह से मिल जाता है। चलिए मैं इसे बाहर निकालता हूँ, आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह का ये ldr sensor switch है जिसे आप माउंट करेंगे वॉल में और इसे लाइट के ऊपर ही माउंट किया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे साथ में हमें इसके वॉल प्लग और कुछ स्क्रू जो हैं वो भी मिलते हैं। यहाँ पर हमारा जो ldr sensor switch है वो कुछ इस तरह का है। इसमें ये थ्री वायर हैं जिसमें आप देखेंगे कि रेड और ब्लैक वायर जो हैं ये फेस और न्यूट्रल के हैं। इन्हें एसी मेंस के साथ में हमें कनेक्ट करना होता है और लोड हमारा वाइट वायर के साथ में कनेक्ट होगा। अच्छा, वाइट वायर से लोड में फेस जाएगा और ब्लैक वायर जो है इससे न्यूट्रल जाएगा। तो यहाँ पर ब्लैक वायर कॉमन होता है इनपुट और आउटपुट का। तो ये ब्लैक और रेड वायर जो है ये मेंस इनपुट के वायर हैं। और इस तरह से आप ये ldr sensor switch जो है इसके कनेक्शन करेंगे। इसमें आप देखेंगे एक एलईडी इंडिकेटर भी लगा है जो कि हमें ये इंडिकेट करता है कि इसमें सप्लाई जो है वो जा रही है। अच्छा, बॉक्स में और कुछ नहीं है। चलिए मैं अब आपको इसको टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक सीरीज लैंप लिया है और यहाँ पर जो हमारे ldr sensor switch है उसके न्यूट्रल और फेस को मैं सीरीज लैंप द्वारा सप्लाई देने वाला हूँ। यहाँ पर एसी मेंस के साथ हम इसे कनेक्ट करेंगे और आप ldr sensor switch जो है उससे देखेंगे उसका एलईडी इंडिकेटर जो है वो ग्लो करेगा जब हम इसे एसी मेंस के साथ में जोड़ेंगे। तो मैं इसे एसी मेंस के साथ में जोड़ रहा हूँ। आप देखेंगे हमारा जो इंडिकेटर है वो ग्लो होने लगा, यानी ये एक्टिव पोजीशन में है इस समय। और इस तरह से अगर हम इसे ढकते हैं तो अंदर की रेले जो है उसको आप ध्यान से सुनिए, वो ऑन होगी और जो लोड वाला वायर है उसमें फेस आने लगेगा। यहाँ पर हल्का सा कट की आवाज़ आपको आती हुई सुनाई देगी।
ये जो साउंड आई है अब देखिए फिर से आएगी, यानी जैसे ही लाइट पड़ेगी तो ये जो ldr switch है ये ऑफ़ हो जाएगा, यानी हमारे लोड को ऑफ़ कर देगा। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि डे नाइट सेंसर स्विच जिनमें रिले का इस्तेमाल किया जाता है वो ज़्यादा अच्छा काम करते हैं, और कुछ LDR day night switch जो होते हैं उनमें ट्राइक का इस्तेमाल किया जाता है, उनमें इतना अच्छा परफॉर्मेंस जो है वो हमें देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर चलिए अब हम इस डे नाइट auto switch को खोलकर इसके अंदर का जो सर्किट है उसे देखेंगे, फिर उसके कंपोनेंट उसमें कौन-कौन से यूज़ किए गए हैं उन्हें भी देखेंगे। तो यहाँ पर ओपनिंग टूल की मदद से हम गैप जो है उसमें इस तरह से ओपनिंग टूल इंसर्ट करके इसका डिफ्यूजर जो है उसे आसानी से बाहर कर पाएंगे। जिसके बाद इसका जो सर्किट है वो आप देख पाएंगे। यहाँ पर इसका सर्किट है और इसे आपको हाथ से टच नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है इसमें चार्ज जो है वो स्टोर हो, तो यहाँ पर थोड़ा सा सेफ्टी आपको रखनी है। मैं इसका जो पीएफ है उससे पहले डिस्चार्ज कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने उसे डिस्चार्ज कर दिया है। अब हम सर्किट को टच कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले एलईडी इंडिकेटर को मैं पुश करके और इस तरह से इस सर्किट को ऊपर को खींचता हूँ, क्योंकि ये डुअल साइड टेप की सहायता से हाउसिंग के साथ में चिपका हुआ था। यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो सर्किट है उसमें रिले लगी है और यहाँ पर रिले को ऑपरेट कराने के लिए इसमें जो सप्लाई यूज़ की गई है वो पीएफ ड्रॉपर वाली यूज़ की गई है। तो यहाँ पर कुछ ldr switch जो होते हैं उनमें एसएमपीएस सर्किट भी लगा होता है। यहाँ पर पीएफ ड्रॉपर ड्राइवर का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर इसके सर्किट में काफ़ी सारे कंपोनेंट हैं और बैक साइड में केवल ldr ही हमें लगा हुआ दिख रहा है। यहाँ पर रिले लगी है और ये ldr है। इसी ldr पे हमारा डिफ्यूजर जो है वो लगा होता है और यहीं से लाइट जो है वो ldr सेंस करता है। लेकिन अगर ldr पे लाइट नहीं पड़ती है, ऐसी स्थिति में रिले ऑन हो जाती है, यानी नाइट के टाइम पे रिले ऑन हो जाती है, जिससे हमारी स्ट्रीट लाइट जो है वो जलने लगती है। यहाँ पर मैंने रिले को बाहर निकाल दिया है जिससे मैं इसके कंपोनेंट जो हैं उन्हें आपको दिखा सकूं। यहाँ पर ये रिले 12 वोल्ट से ऑपरेट होती है। आप देखेंगे कि ये रिले जो है 7 एम्पियर तक का लोड जो है 250 वोल्ट पे हैंडल कर सकती है। यहाँ पर सर्किट में काफ़ी सारे कंपोनेंट लगे हुए हैं और ये कंपोनेंट एसएमडी भी हैं। तो यहाँ पर एसएमडी कंपोनेंट का भी प्रयोग किया गया है। इस पीएफ को पहले मैं निकालता हूँ, चूँकि इसके नीचे भी कंपोनेंट जो है वो लगे हैं। ये पीएफ जो है पहले हम निकालते हैं, फिर मैं आपको सारे कंपोनेंट की डिटेल जो है वो देता हूँ। यहाँ पर पीएफ को हम निकाल देते हैं। मैं आपको पीएफ की वैल्यू दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि पीएफ पर six eight four J four hundred volt लिखा है। अब आप देखेंगे कि इस ldr sensor switch में जो कंपोनेंट यूज़ किए गए हैं उनको किस तरीके से यूज़ किया गया है। सबसे पहले फेस और न्यूट्रल जो है आप देख पाएंगे, ये वायर्स हैं फेस और न्यूट्रल के, यानी लाइन और न्यूट्रल। लाइन जो है ये रेड वायर है, ये हमारा इस फ्यूजिबल रेजिस्टेंस से होता हुआ आगे बढ़ता है। फ्यूजिबल रेजिस्टेंस 10 ओम की है। इसके बाद ये हमारे पीएफ में पहुंचता है लाइन की सप्लाई, और इस साइड से जो वोल्टेज है वो ड्रॉप होके निकलता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, इस सर्किट में एसएमडी कंपोनेंट भी लगे हैं जो कि काफ़ी सेंसिटिव हैं और यहाँ पर एसी मेंस की सप्लाई जो है वो पीएफ ड्रॉपर द्वारा ड्रॉप की जा रही है। तो यहाँ पर एक 22 वोल्ट का जेनर डायोड जो है प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किया गया है। ये एसएमडी डायोड है जो कि 22 वोल्ट का है और यहाँ पर और भी कंपोनेंट हैं, मैं एक एक करके आपको सभी कंपोनेंट के बारे में जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि एक एसएमडी रेजिस्टेंस है जो कि पीएफ को डिस्चार्ज करने में इस्तेमाल होती है। वन मेगा ओम की ये एसएमडी रेजिस्टेंस है। एसएमडी कोड 105 है। पीएफ द्वारा जब वोल्टेज ड्रॉप होता है तो उसको डीसी में कन्वर्ट करने के लिए एक डायोड की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर हाफ ब्रिज रेक्टिफायर के रूप में एम सेवन डायोड जो कि one N four zero zero seven के इक्विवेलेंट होता है का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर दो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर हैं, इनमें एक पर मेंशन है 35 वोल्ट 47 माइक्रोफैरेड और दूसरे पर जो वैल्यू लिखी हुई है वो आप देख पाएंगे 35 वोल्ट 100 माइक्रोफैरेड, यानी एक इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर 47 माइक्रोफैरेड का था और दूसरा 100 माइक्रोफैरेड का। यहाँ पर काफ़ी सारे एसएमडी कंपोनेंट भी लगे हुए हैं जिनकी मैं एक एक करके वैल्यू बताता हूँ। सबसे पहले ये एसएमडी रेजिस्टेंस जो है इस पे हम देखते हैं क्या लिखा है। यहाँ पर आप देखेंगे 3302 इस पर मेंशन है, यानी 33 किलो ओम की ये रेजिस्टेंस है जो कि एलईडी को ग्लो कराने यानी एलईडी इंडिकेटर के लिए लगी है। यहाँ पर आप देखेंगे ये दो एसएमडी डायोड हैं जिन पर आप देखेंगे मेंशन है टी फोर, यानी ये एसएमडी फास्ट स्विचिंग डायोड हैं और इनके इक्विवेलेंट जो डायोड होता है वो one N four one four eight होता है। यहाँ पर एक एसएमडी रेजिस्टेंस लगी है जिस पर आप देखेंगे 3003 मेंशन है, यानी ये 300 किलो ओम की रेजिस्टेंस है। यहाँ पर एक और कंपोनेंट लगा है जो कि एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है जिस पर मेंशन है जे थ्री वाई, तो ये स्विचिंग ट्रांजिस्टर है जो कि हमारी रिले को ऑपरेट कराता है। अगर ये एसएमडी ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाता है तो इसकी जगह पे आप एस एट्टी फिफ्टी जो एनपीएन ट्रांजिस्टर आता है उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस लगी है जिस पर 3302 मेंशन है, यानी ये भी 33 किलो ओम की रेजिस्टेंस है। अच्छा, यहाँ से फिर क्या होता है कि रिले के इन पॉइंट्स, ये तीन पॉइंट आप देख रहे हैं जिनमें ये बाहर के दो पॉइंट जो हैं इनसे रिले ऑपरेट होती है। अच्छा, सेंटर वाला पॉइंट जो है ये हमारा स्विचिंग पॉइंट है। नाइट के टाइम पे जब इस switch द्वारा रिले को ऑन किया जाता है, ऐसी स्थिति में फेस जो है, ये वाला फेस वाला वायर जो है ये रिले द्वारा आउटपुट लोड वाला वायर वाइट वाले वायर के साथ में कनेक्ट हो जाता है, जिससे क्या होता है कि लोड हमारा ऑन हो जाता है। बाकी दिन में ये रिले ऑफ रहती है तो यहाँ पर आउटपुट में कोई भी सप्लाई हमें नहीं मिलती है। तो इस तरीके से ये जो सर्किट है इसमें ये सारे कंपोनेंट लगे हैं। अच्छा, सर्किट के अपोजिट साइड में केवल ldr ही हमें लगा हुआ दिख रहा है। तो इस तरह से अब मैं इसका circuit diagram जो है वो आपको दिखाता हूँ। आप इस circuit diagram को देखकर निश्चित ही ये सर्किट जो है खुद से कंप्लीट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.